चिला परिशित का मंगलवार को 33 करोड का बज़ेट पेश हुआ इस बज़ेट में अर्थ सभापती भारती पार्टल ने खेती और पशुस समवर्दन पर ध्यान दिया है मंगलवार को चिला परिशित की बज़ेट आमसभा संपन होए इस सभा में सभागरों के सामने अर्थ सभापती भारती पाटल ने 33 करोड रुपे का बजेट पेश किया कोर्णा के चलते सभी व्यापार पिछले साल बंद पड़े थी ऐसे में इस साल पेश होने वाले बजेट पर सभी की निगाहे लगे हुई थी 2020 और 2021 के बजेट शिक्षा खेती और पशु सवर्धन पर ज्यादा ध्यान दिया गया इस बात की जानकारी अर्थ सभापती भारती पाटल इन्होंने दी करोना में उसके करण गाओ के बच्चों को अच्छे से शिक्षा नहीं दे पारे उसके करण उनको डिजिटल माध्यम से क्या कर सकती इसके लिए थोड़ा बहुत दर्थूत किया हुआ है उसके बाद इतने सालों में कृशी भी भाग जो है उसमें वयक्तिक लाब जिसे बो सभागरों पेश हुए इस बच्च में विरोधकों ने काफी हंगामा किया सभाश शुरू होते ही विरोधक के और से नारे लगाए गए इस हंगामे के बीच ही बच्चे को पारित किया गया या वर्षिच आपला बजट आहे 28 कोटी सदुसस्ट लक्ष नववध हजार साशेतीन योड़ा आपला बजट मंजूर जालेला आहे आणि या मधे आपन पशु सवर्धन आनि कृशी या विभागाला आपन जास्ती जास्त निजी दिनाचा प्रेत्ना केलेला है अमधे सांगनेचा सकाई ने यहे विरोधक आपन किती ही सत्ताधी करणे किती ही चांगला काम केला तरी विरोधकांची ओर जालेला आपन माला जिल्ला परिश अद्यक्षिया ना तेने फार समाधाना है कि अत्येंत विकट आनि करोन चाशा परिस्तिती मधे आपन कुटले यही विकासाचा कामाला अडधला न आनता गावा मधिल ग्रामीन भागा मधिल विकासाची कामा ही व्यवस्थीत रित्या आणि चांगले पद्धतिनी शुरू आहे यहा मधे शेतकरें साथी आता कुशी विभागा मधे मागे काही ही नियोजा नसले मुड आपन सन्मान न सुद्धापन देनना दिवशोक तो असा आया अच्छा है यहा बजट चा सबे मधे साधर जाले रहा है क्यामर पोस्थिन राजकमार मोड के साथ अभिशेक पान से बीसी न्यूस नाकपूर